Welcome dear all. आज इस वीडियो में हम NIOS के 12th standard English chapter number 8 a case of suspicions. यहाँ पर मैं आपको ओवरऑल स्टोरी बता देती हूँ कि यहाँ पर एक डॉक्टर हैं जिनका नाम डॉक्टर बेंसन है और उनको रात को फ़ोन आता है जो है एक उनकी जो पेशेंट है जिनका डिलीवरी होने वाला है और उनके एक ऑलरेडी बारह बच्चे हैं और वो बारह के बारह बच्चे जो है अलग अलग या बे टाइम रात के समय में उनका जन्म हुआ है और उनके कभी भी कोई भी बच्चों का जन्म सही टाइम पे नहीं हुआ या दिन में नहीं हुआ। तो यहाँ पे जब डॉक्टर का कॉल, डॉक्टर को रात को कॉल आता है तो वो वहाँ पे जाने की तैयारी करते हैं और उनको रास्ते में एक अजनबी मिलते हैं और वो अजनबी को वो चोर समझ बैठते हैं और उनको ऐसा लगता है कि ये जो अजनबी है उसने डॉक्टर की घड़ी चुरा ली है और वो ज़बरदस्ती वो अजनबी से घड़ी ले लेते हैं, लेकिन वो घड़ी जो है डॉक्टर की अजनबी की रहती है, डॉक्टर की नहीं रहती है। हाँ, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मैंने एकदम आपको समरी में बताया और फिर जो है अंत में हम देखते हैं कि जो डॉक्टर है उन्हें बहुत पछतावा होता है। तो किस तरीके की ये कहानी है, जो है एक रहस्यमय पूर्ण कहानी है। तो हम देखते हैं, अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे डॉक्टर बेंसन एक गांव के डॉक्टर है और नवंबर महीने की एक आ, सर्दी की रात को उन्हें फोन आता है। रात के दो बज चुके हैं और बाहर एकदम सुना सुनसान मौसम है या सूनापन है, अंधेरी रात छाई हुई है, पूरा सब जगह सर्दी है। उन्हें मिसेज ओट का फोन आता है, मिसेज ओट ओरले का फोन आता है। उसके पहले भी जैसे मैंने बताया उनके बारह बच्चे हो चुके हैं, लेकिन कोई भी सही टाइम पे नहीं हुआ या सही दिन के टाइम पे नहीं हुआ। और जो डॉक्टर हैं बेंसन, उनको हैरानी होती है कि बच्चे ऐसे अनियुक्त समय में क्यों होते हैं, यानी अटपटे समय में। वो अपने दो छोटे बैग उठा लेते हैं और कार बाहर निकालते हैं। फिर अपने ओवरकोट की जेब में वो सिगरेट का एक पैकेट भी रख लेते हैं और बहुत ही मुश्किलों से वो कार स्टार्ट करते हुए जो है सड़क पर से कार चलाते हुए आगे जा रहे हैं। उनको ओट जो है, जो उनकी पेशेंट है जिसकी डिलीवरी है, वो उनको पैसे भी बराबर से नहीं देती है, तो इसलिए वो उससे खुश नहीं है। मिसेस ओट का फार्म जो है डॉक्टर बेंसन के घर से बहुत दूर है, जो फार्म हाउस में वो रहती है बहुत ही दूर है। रास्ते में उसे एक सड़क पर एक व्यक्ति मिला। डॉक्टर को जब गाड़ी चला रहे थे तो उन्हें अचानक में एक आदमी दिखाई देता है और तो उनको थोड़ा सा अच्छा महसूस होता है। और उस उन्होंने क्या किया, अपनी गाड़ी को थोड़ा धीमे किया और उस व्यक्ति को अंदर आने के लिए कहा, लिफ्ट दे दिया। और ये जो आदमी था जो अजनबी, वो भी उनकी गाड़ी में बैठ गया और उसके हाथ में एक पोटली थी। वो बहुत ही दुबला पतला सा था और सर्दी के मारे उसकी आंखों में से पानी आ रहा था। और उसने सिगरेट मांगा। उन्होंने, वो जो आदमी था उसने इनसे जो डॉक्टर बेंसन है उनको कहा कि मुझे एक सिगरेट दे दो। डॉक्टर ने पैकेट निकाल कर उसे पकड़ा दिया और उस व्यक्ति ने एक सिगरेट ली और बोला कि एक और सिगरेट मैं ले सकता हूँ बाद में पीने के लिए, तो उसने रख ली। फिर उसने सिगरेट की जो है डिब्बी बेंसन जी के जो है कोट में रख दी, डॉक्टर के, डॉक्टर साहब के कोट में वापस रख दी। उस व्यक्ति ने बताया कि वो कार का का मैकेनिक इन्वेंस है, वो बताता है, उसका नाम इन्वेंस है और वो किसी आ, कार बनाने के कारखाने में मैकेनिक का मैकेनिक की नौकरी करता है। और आ, या, क्या बोलते हैं, जब विश्व युद्ध हो रहा था तो उस समय वो एक ट्रक चालक था या ट्रक चलाता था और जो सेना में जो घायल हो जाते थे और उनको वो बीमारों को वो हॉस्पिटल पहुंचाया करता था। मतलब सेना में वो लोग जो घायल है, बीमारी है, तो उनको वो गाड़ियों में बिठा, मतलब एंबुलेंस चलाता था वो, ऐसे हम बोल सकते हैं। डॉक्टर ने देखा कि उस व्यक्ति का चेहरा कैसा है, एकदम जो है अलग सा उनको नजर आता है। फिर वो उसको देखते हैं कि उसके जो है चेहरे पे कुछ घाव के निशान हैं। फिर डॉक्टर ने अपनी घड़ी जेब में टटोली, तो अभी डॉक्टर को ऐसे लगता है कि इसके चेहरे पे घाव के निशान है, तो डॉक्टर को लगता है शायद ये चोर तो नहीं है। तो वो अपनी जेब में क्या करते हैं, हाथ डाल के घड़ी देखते हैं और वहाँ उनको, उनके जेब में उनको घड़ी नहीं मिलती है। उन्हें ऐसे डाउट होता है कि इसने जो है इन्वेंस ने क्या किया है, उसकी घड़ी चुरा ली है। उसने अपनी घड़ी और डॉक्टर क्या करते हैं, गाड़ी रोकते हैं और फिर एक पिस्तौल निकालते हैं और जो इन्वेंस है यानी कि जो अनजान व्यक्ति है उसके उसके ऊपर बंदूक तान देते हैं और कहते हैं कि मेरी घड़ी दे, मेरी घड़ी निकाल और मेरे कोट में वापस रख दे। वो अजनबी जो व्यक्ति रहता है वो बहुत घबरा जाता है, डर जाता है और उछल पड़ता है और कांपने लगता है अपने हाथों से और और जो घड़ी उसके पास होती है वो डॉक्टर की जेब में रख देता है। बेंसन ने, बेंसन जो है डॉक्टर बेंसन, उनको बहुत ही उसके ऊपर गुस्सा आता है और वो उसको गाड़ी से उतार देते हैं और फिर गाड़ी को तेजी से लेके आगे सड़क पर चलने लगते हैं। बेंसन जो है गाड़ी लेकर वहाँ और जो सोरले जो उनकी जो पेशेंट है उसके घर पे पहुँचते हैं, जिसका नाम सोरले है, मिसेस सोरले, उनके पास पहुँचते हैं। और जब वहाँ पे पहुँचे तो उनका डिलीवरी पहले से ही हो जाता है और वो बताते हैं रास्ते की घटना कि उन्हें रास्ते में एक अनजान व्यक्ति मिला। डॉक्टर बेंसन जो है वहाँ पर जाके अब बताते हैं कि उन्हें एक अजनबी व्यक्ति मिला और फिर उसने उनकी घड़ी चुरा ली और जो है डॉक्टर बेंसन ने उसके उसको जो है पिस्तौल से डराकर अपनी घड़ी किस तरह से वापस ले ली। तो वहाँ पर मज़ाक होता है, जो मिसेस ओट है, वो कहती है अच्छा हो गया आपको घड़ी वापस मिल गई, नहीं तो आप कैसे पता चलता था कि बच्चे का जन्म कौन से टाइम हुआ, है ना? तो डॉक्टर साहब अपनी घड़ी वापस मिल गई है, इसलिए खुश रहते हैं और वो जाते हैं जो घड़ी में टाइम देखने के लिए वो जो है लाइट के करीब जाते हैं और देखते हैं। तो वो हैरत, हैरान हो जाते हैं ये देखकर कि वो जो घड़ी उन्होंने उस व्यक्ति से ली थी, उसके ऊपर कुछ तो लिखा हुआ रहता है। और उस, जब वो लैम्प के करीब गए तो देखा उन्होंने कि इनमेंस को वो जो एंबुलेंस सेक्शन में था, तीन नवंबर की रात को इटली के युद्ध में वीरता के वीरता के लिए मतलब बहादुरी के लिए उसको ये इनाम के रूप में दी गई थी। और इनवेंस को जो नर्स नर्स की उसने जो जान बचाई थी दुश्मनों से, उसके उन नर्सों ने मिलकर वो घड़ी उसको इनाम दी थी। तो डॉक्टर को ये देखते के साथ ही बहुत ही गहरा धक्का लगता है और वो आ, वो, वो आ, समझ नहीं पाते क्या करना है। और जब उनको इसकी इन इस सारी इस जब वो देखते हैं कि वहाँ पे उस घड़ी पे इन्वेंस का नाम लिखा हुआ है और उसको बहादुरी के लिए मिला है और तो वो उसका उन्हें बहुत अफसोस होता है, वो पछतावा करते हैं और उन्हें अपनी गलती सुधारने को मौका नहीं मिलता है क्योंकि वो घड़ी वो घड़ी वो अपनी घड़ी शायद उन्होंने अपने घर पर ही छोड़ आए थे। तो यहाँ पर ये कहानी इस तरीके से है कि डॉक्टर बेंसन एक अजनबी से मिलते हैं और वो एक गलत फहमी का शिकार होते हैं कि ये जो अजनबी है उन्होंने उसने उनकी घड़ी चुराई है और वो उसको बंदूक दिखाकर उसकी घड़ी ले लेते हैं। लेकिन जब वो पहुँचते हैं डॉक्टर जो है अपने पेशेंट के घर पे पहुँचते हैं, ओट के घर पे, और जब वो रोशनी में देखते हैं तो वो घड़ी उनकी नहीं होती है, उनकी घड़ी उन्होंने घर पर ही छोड़कर आ गए थे। तो ये बहुत ही सुंदर कहानी है और उन्हें बहुत ही पछतावा होता है इस बात का और अफसोस होता है कि उन्होंने गलती से क्या किया, जो है इन्वेंस की घड़ी ले ली और उसे सुनी सुनसान सड़क पर जो है आधी रात को छोड़ दिया। तो यहाँ पे उन्हें बहुत दुख होता है। तो डियर ऑल, ये स्टोरी बहुत ही अच्छी है। I hope ये आपको समझ में आई होगी। आप इसे पढ़ सकते हैं, जब आप पढ़ोगे तो और आपको ये क्लियर हो जाएगा। ओके, I hope ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल है। अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.